नमस्कार, मैं डॉक्टर इंदु सहारन आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम करेंगे मैथिलीशरण गुप्त की कविता जयद्रथ वध का भाग तीन। क्योंकि ये कविता काफ़ी लंबी है तो इसलिए हम इसको तीन भागों में बांटकर कर रहे हैं। तो आइए आज हम इसका तीसरा भाग करते हैं, जिसमें कुछ पद्यांशों की व्याख्या की गई है। हमने अब तक जो व्याख्या भाग किया है उसमें हमने जाना कि अर्जुन ने जयद्रथ का वध कर दिया था और अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण की थी। अगर वो जयद्रथ का वध नहीं कर पाते तो वो स्वयं को अग्नि के अग्नि में समर्पित कर देते या स्वयं को अग्नि में भस्म कर लेते, परंतु कृष्ण की सहायता से अर्जुन जयद्रथ का वध करने में सफल हो जाते हैं। और जयद्रथ के वध के पश्चात कृष्ण पांडव बंधुओं के साथ जब युधिष्ठिर के पास पहुंचते हैं तो वो युद्ध भूमि में जो कुछ घटना घटित हुई उसके बारे में बताते हैं। उसके पश्चात जो युधिष्ठिर है वो कृष्ण के प्रति जो अपने भाव हैं उनको अभिव्यक्त करते हैं और उन्हें धन्यवाद देते हैं और बताते हैं कि आप तो ये सब पहले से ही जानते थे कि ये सब निश्चित है, हम तो केवल हेतु मात्र हैं, जो कुछ होना था उसके बारे में आपको पहले से ही पता है। और वो अपनी भक्ति के जो भाव हैं कृष्ण के प्रति वो इस कविता में बताते हैं। तो आइए आगे का भाग हम प्रारंभ करते हैं। युधिष्ठिर कहते हैं, तुम एक होकर भी अहो रखते अनेकों वेश हो। कि तुम एक होकर भी, एक यानी तुम दिखते तो एक हो लेकिन तुम्हारे वेश अलग अलग हैं, तुम अलग अलग अनेक रूपों में हो, अर्थात तुम एक हो, तुम्हारे रूप अनेक हैं, तुम्हारे वेश अनेक हैं, लेकिन तुम एक हो। वही ईश्वर जो सृष्टि के पालन करता है वो तुम ही हो। आद्यांतहीन अचिंत्य अद्भुत आत्मभू अखिलेश हो। आद्यांतहीन, आद्यांत यानी ना तो तुम्हारा आदि है और ना ही तुम्हारा अंत है, आदि और अंत से हीन हो। आदि ना तो तुम्हारा कभी प्रारंभ है और ना ही तुम्हारा कभी समापन है, इन सीमाओं से तुम परे हो। अचिंत्य, अचिंत्य चिंता से रहित यानी चिंतन में भी तुम चिंतन से भी परे हो। अद्भुत हो, अपने आप में अद्वितीय हो, अद्भुत हो। आत्मभू अखिलेश हो, आत्मभू यानी स्वयं, अखिलेश, अखिलेश का तात्पर्य यहाँ पर है सृष्टि के स्वामी, अखिल यानी धरती के, एश यानी ईश्वर, धरती के ईश्वर हो या अखिल संपूर्ण ब्रह्मांड के स्वामी हो। कर्ता तुम्ही, भरता तुम्ही, हरता तुम्ही हो सृष्टि के। युधिष्ठिर कहते हैं तुम ही इस सृष्टि में कार्य करने वाले हो, तुम ही इस सृष्टि में भरने वाले हो, भरता हो।
हर्ता तुम ही हो सृष्टि के, और सृष्टि के जो हर्ता नष्ट करने वाले भी तुम ही हो, अर्थात तुम ही सृष्टि के कर्ता हो, निर्माण करता हो, रचयिता हो, तुम ही सृष्टि के भरता हो, पालन करता हो, पालनहार हो। जो सृष्टि के जीव जंतु है सब तुम्हारी, तुम ही उनका पालन करते हो और तुम ही हनन करने वाले हो, सृष्टि को नष्ट करने वाले हो। चारों पदार्थ दया निधे, दया के निधे यानी सागर, निधि यानी सागर, दया के सागर जो चारों पदार्थ है, ये फल है तुम्हारी दृष्टि के, ये भी तुम्हारी कृपा के ही फल हैं। चारों पदार्थ क्या है जो संसार में जीवन का आधार है? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चारों ही पदार्थ। आप ये ध्यान रखेंगे कि जो जीवन का आधार है चार पदार्थ, वो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चारों ही पदार्थ हे दया निधे, हे कृपा के सागर, ये तुम्हारी ही कृपा दृष्टि के फल हैं, अर्थात तुम्हारी ही दया दृष्टि के कारण हम इन्हें प्राप्त कर पाते हैं। हे ईश, बहु उपकार तुमने सर्वदा हम पर किए। आगे युधिष्ठिर कहते हैं कि हे ईश, हे ईश्वर, आपने बहुत सारे उपकार हम पर हमेशा किए हैं, सर्वदा यानी हमेशा किए हैं। उपहार प्रत्युपहार में क्या दें तुम्हें इसके लिए। वो प्रश्न करते हैं कि तुमने हमें जो हम पर उपकार किए हैं उनके प्रत्युपकार, उसके उपकार के बदले में हम तुम्हें क्या उपहार दें। वो प्रश्न करके कृष्ण से ही पूछ रहे हैं कि तुम तो हमेशा दया के सागर रहे हो, हम पर हमेशा कृपा दृष्टि रखी है, तो उस उपकार के बदले में, प्रत्युपकार यानी बदले में क्या उपकार दें, कि उस उपकार के बदले में क्या उपहार दें, ये आप हमें बताएं। है क्या हमारी सृष्टि में यह सब तुम्ही से है बनी? हमारी सृष्टि में ऐसा क्या है? प्रश्न कर रहे हैं कि हमारे इस संसार में ऐसा क्या है जो हम तुम्हें दे सकते हैं, क्योंकि ये सब तो तुम्हारे द्वारा ही बनाई गई है, ये तो तुम्हारी ही रचना है। इसके बदले में जो तुमने हम पर उपकार किए हैं उसके बदले में हम तुम्हें क्या दें, क्योंकि संसार की कोई भी वस्तु ऐसी नहीं है जिसका निर्माण तुमने नहीं किया, अर्थात ये सृष्टि तुम्हारी ही द्वारा निर्मित। ऋणी हैं हम तुम्हारे, तुम्हारे हम ऋण ऋणी हैं, तुमने हमने बहुत, तुमने हम पर बहुत उपकार किए हैं। तुम हमारे ही धनी, धनी यानी स्वामी, और तुम हमारे स्वामी हो, और हम निरंतर लगातार तुम्हारे ही ऋणों से दबे हुए हैं, तुम्हारे ही उपकारों से दबे हुए हैं। तुमने हमेशा हम पर उपकार किए हैं, तो क्यों? क्योंकि तुम हमारे धनी हो, स्वामी हो, तुम ही हमारे स्वामी हो। जय दीन बंदो सौख्य सिंधो देव देव दया निधे, जय जन्म मृत्यु विहीन शाश्वत विश्व वंद्य महाविदे।
जो युधिष्ठिर हैं वो कृष्ण की जयकार करते हुए कहते हैं कि जय दीन बंधो, दीनहीन के सहोदर बंधु, दीन जनों के बंधु, दीन जनों के सहोदर भाई, सखा या सहायक, सौख्य सिंधो, सौख्य सिंधो, सिंधो यानी समुद्र या सागर को सोखने वाले अर्थात शक्तिशाली, देव देव दया निधे, देव देवों के भी देव, दया के सागर, जन्म मृत्यु विहीन शाश्वत, आप तो शाश्वत हैं। शाश्वत ना तो आप जन्म लेते हैं ना ही आपकी मृत्यु होती है, अर्थात आपका कभी नाश नहीं होता, नश्वर नहीं हो, आप तो हमेशा ही शाश्वत हो। विश्व वंद्य, विश्व के द्वारा वंदनीय, विश्व यानी संसार के द्वारा वंदनीय पूजनीय, महाविदे महामाया के स्वामी, महाज्ञाता, जय पूर्ण पुरुषोत्तम जनार्दन जगन्नाथ जगदगते, जय हो हे पूर्ण पुरुषोत्तम, तुम्हारी सदा ही जय हो। पूर्ण अपने आप में संपूर्ण, पुरुषों में उत्तम अर्थात सभी उत्तम गुणों के स्वामी, तुम्हारी सदा ही जय हो। जनार्दन जगन्नाथ जगदगते, जनता के दुखों का अर्दन करने वाले, संपूर्ण संसार को, संसार के नाथ और संपूर्ण संसार को गति प्रदान करने वाले, जय जय विभो, कि तुम्हारी सदा ही जय हो। विभो वैभवशाली हे ईश्वर, तुम्हारी सदा ही जय हो। अच्युत हरे, अच्युत का मतलब है अटल, हमेशा अटल रहने वाले, मंगल ते माया पते, मंगल करने वाले और माया के पति, माया अर्थात लक्ष्मी के पति, क्योंकि जो कृष्ण है वो विष्णु के अवतार माने गए हैं, तो लक्ष्मी के पति हे ईश्वर तुम्हारी सदा ही जय हो। तो इसमें वो क्या बता रहे हैं कि दीन बंधुओं की सहायता करने वाले, समुद्रों को सोखने की, समाप्त करने की, सुखा देने की शक्ति रखने वाले, देवों के भी देव, दया के सागर, तुम जन्म और मृत्यु से परे हो, जन्म और मृत्यु से वहीन हो, तुम शाश्वत हो, तुम ही सत्य हो, विश्व के वंद्य हो, विश्व के पूजनीय हो, महाविदा महाविद्वान हो, हे पूर्ण पुरुषोत्तम जनार्दन, जगन जगत के नाथ, जगत को गति प्रदान करने वाले वैभवशाली ईश्वर, तुम्हारी सदा हुई जय हो। तुम अटल हो, मंगल करने वाले हो और माया के पति हो, लक्ष्मी के पति, हे कृष्ण तुम्हारी सदा ही जय हो। आगे वो कहते हैं, कहते हुए यो नृप युधिष्ठिर मुग्ध होकर रुक गए, कि युधिष्ठिर अपने विचारों को, अपने भावों को व्यक्त करते करते कृष्ण के प्रति मुग्ध हो गए। नृप यानी राजा युधिष्ठिर मुग्ध हो गए और बोलते बोलते रुक गए। तत्क्षण, उसी क्षण, अचेत समान फिर प्रभु के पदों में झुक गए। जैसे अचेत, चेतना से रहित, जैसे बेजान हो जाना, चेतना से रहित हो जाना, कोई अचेतन वस्तु जिसका स्वयं पर अधिकार ना हो, ऐस इसके समान, अचेतना के समान कि उनके शरीर में जान नहीं थी, इस प्रकार अचेतन होकर प्रभु के पदों में, प्रभु के चरणों में झुक गए। बढ़कर उन्हें हरि ने हृदय से हर्षयुक्त लगा लिया। हरि यानी कृष्ण ने, कृष्ण ने जैसे युधिष्ठिर उनके चरणों में झुके, कृष्ण ने आगे बढ़कर उन्हें अपनी बाहों में थाम लिया और हर्षयुक्त खुशी से अपने हृदय से उन्हें लगा लिया। आनंद से सतप्रेम का मानो शुभालिंगन किया। आनंद से खुश होकर प्रेम के साथ, सच्चे प्रेम के साथ ऐसे लग रहा था शुभ आलिंगन, शुभ आलिंगन उन्होंने किया, अपने बाहों में उन्हें भर लिया, खुशी से गले उन्हें लगा लिया। किसको? युधिष्ठिर को। किसने लगाया? कृष्ण ने, क्योंकि युधिष्ठिर ने उनके चरणों में खुद को समर्पित कर दिया, झुककर उनको प्रणाम करने लगे। ऐसा होते देख कृष्ण ने आगे बढ़कर हर्ष से, खुशी से युधिष्ठिर को अपने गले से लगा लिया। वह भक्त का भगवान से मिलना नितांत पवित्र था। कवि यहाँ कहते हैं कि उस दृश्य को देखकर ऐसे लगता था कि भक्त का भगवान से, कि भक्त जैसे भगवान से मिल रहा है पूर्ण पवित्रता के साथ, कि पूर्ण पवित्र भाव से भक्त भगवान से मिल रहा है। प्रत्यक्ष बिल्कुल सामने ईश्वर जीव का संगम अतीव विचित्र था कि भक्त और भगवान का संगम कहाँ देखने को मिलता है, और तो ये संगम तो बिल्कुल आंखों के सामने घटना घटित हो रही थी और ईश्वर और जीव का ये जो संगम हो रहा था ये बहुत ही अधिक विचित्र और सुंदर था। मानो सुकृत आकार स्वयं ही शील से थे मिल रहे। मानो ऐसे लग रहा था जैसे सुकृत आकार, सुंदर कृष्ण का जो सुंदर रचना करने वाले जो कृष्ण है, ईश्वर है, स्वयं ही शील, शील यानी नैतिक गुणों वाले या शुद्ध आचरण वाले व्यक्ति से मिल रहे थे। सृष्टि के रचयिता सुंदर आकार वाले स्वयं ही जो कृष्ण है, कृष्ण वो जो सृष्टि के रचयिता हैं, वो वो स्वयं शील गुणों से युक्त युधिष्ठिर से मिल रहे थे। शील गुण कौन से? जो सत्य, नैतिक, ऐसे विचार, नैतिक विचारधारा का जो व्यक्ति होता है, शुद्ध आचरण वाला जो व्यक्ति होता है, वो शील गुणों से युक्त व्यक्ति कौन है यहाँ पर? युधिष्ठिर। युग श्याम गौर सरोज मानो साथ ही थे खिल रहे। उनको देखकर युग यानी दोनों, श्याम और गौर, श्याम यानी कृष्ण, गौर यानी गोरा, श्याम यानी सांवला, गोरा यानी युधिष्ठिर, श्याम यानी कृष्ण, गौर यानी युधिष्ठिर, दोनों को देखकर ऐसे लग रहा था श्याम और गौर वर्ण के सरोज यानी कमल एक साथ खिल रहे हों। दोनों ने एक दूसरे को गले लगा रखा था और उन दोनों को देखकर ऐसा सौंदर्य उत्पन्न हो रहा था मानो यहाँ जो बार बार मानो शब्द का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार आएगा। तो ऐसे लग रहा था मानो सफ़ेद और श्याम रंग के जो कमल के फूल हैं वो एक साथ खिल रहे हों, ऐसा सुंदर दृश्य वहाँ पर प्रदर्शित हो रहा था या ऐसा सुंदर दृश्य वहाँ बन रहा था। करने लगे सब लोग तब आनंद से जयनाद यूँ, दोनों को एक साथ खुशी से गले मिलते हुए देखकर करने लगे सब लोग, वहाँ पर उपस्थित सभी लोग आनंद से जयनाद, जयनाद यानी जयकार करने लगे, यूँ ऐसे त्रिलोक्य को दे रहे निर्भय विजय संवाद जो। त्रिलोक्य, त्रिलोक्य यानी तीनों लोकों को दे रहे हों निर्भय होकर बिना भय के विजय का संवाद यूँ। ऐसे लग रहा था कि तीनों लोकों को वो भय से रहित होकर अपने भाव व्यक्त कर रहे हों। कौन से भाव? विजय के भाव, खुशी के भाव, विजय प्राप्त करने के जो भाव हैं वो व्यक्त कर रहे हों। अन्यत्र दुर्लभ है भुवन में बात यूँ उत्कर्ष की, कि इस प्रकार के उत्कर्ष की, उत्थान की, उन्नति की बात अन्यत्र दुर्लभ है, बहुत मुश्किल से मिलती है। भुवन में, इस धरा पर ऐसा कहीं भी नहीं है, इस संसार में ऐसी घटना दुर्लभ है। सचमुच कहीं समता नहीं है भव्य भारतवर्ष की। और कवि कहते हैं इस दृश्य को देखकर ये लगता है कि सचमुच इस पूरे संसार में कहीं भी ऐसी समता नहीं है, कैसी जैसी इस विशाल भारतवर्ष में है, जहाँ भगवान और भक्त के बीच में कोई भेदभाव नहीं है। समानता का जो भाव है, ऐसा भाव केवल भारतवर्ष में ही देखा जा सकता है। केवल भारतवर्ष में ये भगत और भगवान का मिलन या प्रेम देखा जा सकता है। दुख दूषलादिक का अभी कहना यद्यपि अवशिष्ट है। यहाँ पर कवि कहते हैं, अपनी बात अभिव्यक्त करते हुए कवि कहते हैं कि दुख दुष्लादिक यानी अभी और भी बहुत से दुख और बुराइयां हैं जिनको कहना बताना अभी अवशिष्ट है, अभी बाकी है, बचा हुआ है, अवशेष अवशिष्ट अभी बचा हुआ है। किसका? जो अनेक और भी दुख हैं या जो बुराइयां हैं उनका वर्णन अभी यहाँ पर नहीं किया गया है, वो वर्णन अभी बाकी है। पर पाठकों का जी दुखाना अब न हमको इष्ट है। लेकिन कविवर ये कहते हैं कि पढ़ने वाले जो इस कविता को पढ़कर आनंद का अनुभव कर रहे हैं उनका दिल दुखाना, जी दुखाना यानी हृदय दुखाना अब हमें मंजूर नहीं, इष्ट यानी इच्छा नहीं है। अब हमारी ऐसी इच्छा नहीं है कि हम पाठकों के हृदय को दुखी करें। कर बार बार क्षमार्थना होते विदा अब हम यहीं, हम बार बार क्षमा अर्चना करते हैं और अब आपसे विदा ले रहे हैं। किन से विदा ले रहे हैं? पाठकों से, जो इस कविता को पढ़ रहे हैं उनसे विदा लेते हुए कवि कह रहे हैं कि हम क्षमा अर्चना करते हैं और विदा लेते हैं। सुख के समय दुख की कथा अच्छी नहीं लगती कहीं।
कि जब सुख का समय चल रहा हो, ऐसे सुख के समय में दुख की बात करना अच्छी नहीं लगती, दुख की बातें अच्छी नहीं लगती, यानी सुख के समय दुख का वर्णन नहीं करना चाहिए। इसीलिए जब जयद्रथ के वध के समय सब खुश हैं, हर्ष से अपने भावों को अभिव्यक्त कर रहे हैं या चारों ओर जय जयकार कर रहे हैं, विजय का विजय का उल्लास है, ऐसे में अन्य बचे हुए दुखों की बातें अभी नहीं करनी चाहिए। जबकि वो ये बताते हैं कि दुख तो और भी अभी बहुत हैं जिनका वर्णन अभी तक नहीं किया गया, लेकिन फिर कवि कहते हैं कि मैं क्षमा चाहता हूँ, अब मैं यहीं विदा लूँगा, क्योंकि सुख के समय अब दुख की बात करना मुझे अच्छा नहीं लगता। सुख का समय क्या है? जो कृष्ण और जो अर्जुन ने अपनी प्रतिज्ञा करी थी, वो प्रतिज्ञा उन्होंने पूरी कर ली, यही उनके लिए खुशी का विषय विषय है। तो ऐसे में कोई अन्य दुख की बात करना लेखक को अब ठीक नहीं लग रहा, इसीलिए वो कहते हैं कि अब मैं यहाँ पर विदा लेता हूँ। तो ये हमारी कविता थी जयद्रथ वध। उम्मीद करती हूँ आप इस कविता को बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे तो ये आपको अच्छे से समझ में आएगी। इसमें जगह जगह हमने देखा अनुप्रास अलंकार हैं, आए हैं, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी आया है, उत्प्रेक्षा अलंकार भी आया है। संपूर्ण जो काव्य है उसमें हरिगीति का छंद का प्रयोग हुआ है, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके साथ साथ जो इनकी भाषा है ये सरल और खड़ी बोली हिंदी है, लेकिन बीच में जो तत्सम तद्भव या संस्कृत के शब्दों का प्रयोग हुआ है वो भी कविता को काफ़ी रोचक बनाते हैं। तो ये हमारी कविता थी जो कि प्रसाद गुण से युक्त है। उम्मीद करती हूँ आप इसे बहुत अच्छे से कर पाएंगे और समझ पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।